Update sponsored by Ashish Tech Skills ATS Rewa, number one coding institute in Rewa. Address first floor, Rama Govind Palace, Rewa.
नमस्कार, स्वागत है आपका विन्ध्या टाइम्स में। मैं आपके साथ उर्वशी। वंदे भारत ट्रेन में एक शख्स को पेशाब करना महंगा पड़ गया। ड्राई फ्रूट कारोबारी दक्षिण एक्सप्रेस से हैदराबाद से भोपाल होते हुए सिंगरौली जा रहे थे। भोपाल पर कुछ देर रात के लिए ट्रेन रुकी तो कारोबारी अपनी पत्नी और बच्चे के साथ प्लेटफॉर्म पर उतर गया। कारोबारी इस दौरान खाना लेने गया। खाना लेने के बाद कारोबारी को पेशाब आया तो समय सामने एक अन्य प्लेटफॉर्म पर वंदे भारत ट्रेन खड़ी थी। कारोबारी उसके अंदर पेशाब करने चला गया और इस दौरान गेट बंद हो गया। इसके बाद कारोबारी ने टीटी और पुलिस के खूब हाथ पांव जोड़े, लेकिन ट्रेन नहीं रोकी गई और ट्रेन सीधे पहुंच गई उज्जैन। इस दौरान उस पर जुर्माना अलग से लगाया गया। इसके बाद कारोबारी ने वीडियो जारी कर अपना पीड़ा सोशल मीडिया पर जारी किया है और वंदे भारत में इमरजेंसी में ट्रेन रोके जाने का सिस्टम न होने को लेकर अपना विरोध जताया है। दरअसल सिंगरौली के बैढ़न के रहने वाले अब्दुल कादिर, उम्र बयालीस साल, जिनका हैदराबाद के बेगम बाजार में जाफरान हाउस के नाम से ड्राई फ्रूट की दुकान है। वहीं सिंगरौली में भी एक ड्राई फ्रूट की दुकान है। 14 जुलाई को अपनी पत्नी और 8 साल के बेटे के साथ दक्षिण एक्सप्रेस ट्रेन से हैदराबाद से सिंगरौली के लिए रवाना हुए थे। इसके लिए उन्होंने सेकेंड एसी का टिकट लिया था। 15 जुलाई की शाम पाँच बजकर बीस मिनट पर उनकी ट्रेन भोपाल स्टेशन पहुंची। वहीं आठ दशमलव पाँच पाँच यानी आठ बजकर पचपन मिनट पर ट्रेन सिंगरौली जाती। भोपाल पहुंचने के बाद कादिर प्लेटफॉर्म पर परिवार सहित उतरे और वह खाना लेने के लिए जाने लगे। इस दौरान उनको पेशाब आया तो वह दूसरे प्लेटफॉर्म पर खड़ी हुई ट्रेन में पेशाब करने के लिए चले गए, जो कि वंदे भारत ट्रेन थी। कादिर के अनुसार शाम सात बजकर चौबीस मिनट पर ट्रेन में दाखिल हुए और सात बजकर पच्चीस मिनट पर किसी सूचना, किसी बिना सूचना के ट्रेन का गेट लॉक हो गया। उन्होंने बहुत कोशिश की गेट खुलवाने की, लेकिन गेट नहीं खुला। गेट नहीं खुलने के बाद कादिर ट्रेन की बोगी में गए। इस दौरान उन्हें अलग-अलग बोगियों में तीन टीटी मिले। वहीं दो महिलाओं और दो पुरुषों पुलिस के जवान भी मिले। कादिर ने सबसे मिन्नत की, जुर्माना देने तक की बात की, लेकिन फिर भी कोई भी गेट नहीं खोल पाया। उनको बताया गया कि इस ट्रेन का गेट सिर्फ ड्राइवर ही खोल सकता है। वहीं जब कादिर उनके पास जाने लगे तो उनको रोक दिया गया। ट्रेन से उज्जैन पहुंचने पर कादिर ट्रेन से बाहर निकल पाए। इस दौरान ट्रेन में मौजूद टीटी ने कादिर का ग्यारह सौ, एक हजार बीस रुपए का टिकट बनवाया। उज्जैन से भोपाल आने के लिए कादिर को सात सौ पचास रुपए में बस का टिकट खरीदना पड़ा। वहीं भोपाल से उज्जैन पहुंचने और भोपाल वापस लौटने के दौरान कादिर का चार हजार का टिकट छूट गया।
इस प्रकार कादिर को वंदे भारत एक्सप्रेस में चढ़कर पेशाब करने का सोचना मात्र 6000 की चपत लग गई। हालांकि कादिर ट्रेन में पेशाब भी नहीं कर पाए थे, इससे पहले ट्रेन चल पड़ी थी।
Update sponsored by Ashish Tech Skills, ATS Rewa, number one coding institute in Rewa. Address first floor, Rama Govind Palace, Rewa.